नमस्कार और अधाबाद सनीचरी जुलाई के बीस तारिक पेशे आपके लिए साथ दिन के खवरे सुरिनान देस में अंडे के कम ताई नहीं है एरस खार्स नहीं है और ये बात भी नहीं है कि मुर्गी या अंडे का कोई बीमारी है ऐसा कोई बात नहीं है ये कहा गया है कि गर्मी के वज़े से और मौसम जो बदल रहा है लेख किपन जो है इस पर इनका असर हुआ है, ये मौसम का असर हुआ है ये मुरगी पर, लेख किपन पर, इसलिए मुम्किन शायद कुछ कम अंडे है लेकिन स्खार्स से बिलकुल नहीं है असोसियाट सी प्लॉइमफे सेक्टोर सुरी नाम आपी SS ये कहते हैं कि दाम जो है भाव जो है अंडे का जो बढ़ गया है इससे इन लोगों को सुनकर भी काफी हैरानी हुआ है एक बात जो पता चला है आपी SS कहते हैं कि बहुत सा ऐसे एरो स्मोकल होता है मतलब अंडे का स्मोकल होता है फ्रांस खुयाना के दिरफ क्योंकि अंडे का मांग जो वहाँ पर है काफी बढ़ा है और मुम्किन है हो सकता है जैसे कंट्रोल यहाँ पर फल पर नहीं हो पाता है जो फल स्मोकल होता है, सुरे नाम देश से लोग बाहर ले जाती है, ऐसे अंडी पर भी ये कॉंट्रोलर नहीं हो पाती है, तो मुम्किन ये है कि शायद ये एक कारण है, लेकिन अंडी का कोई कमताई नहीं है. वारनेमन्त कॉरप्स शेफ रोबर्ट प्रादू ये लगभख एक साल से या एक साल हो चुके है, कि ये कॉरप्स शेफ के वारनेमिंग में पद्वी पर बाइठा है, और ये कहा गया है कि वैद के मुताबिक कानूनन ये पद्वी पर, अगर कोई वारनेमिंग पर, किसी भी पद्वी पर कोई वारनेमिंग में बैठा है, तो एक साल के बाद, ये पहला शक्स रहेगा जिनको हक रहेगा, ये पूरा ताव से इस पद्वी पर बैठक लेने के लिए, यानि वारनेमन्त कॉरफ से इनहें कॉरफ शेफ बनाने को, इस मामले के बारे में होफ्द इंस्प कौरफ्ष्ट शेफ है एक साल हो गया है तो मुम्किन है जल्द ही में आनी वाले दिनों में यह कौरफ्ष्ट शेफ जो है बन जाएगा इसका न्यूपती होगा सुरिणाम देश में पिछले हफ्टा भीते होवे एड़ वार के शाम को जो उर्ययम आए है कुंस्ट मेंस आए है यह सस्ता उर्ययम जो है यह रुसलांट से आए है यह उर्ययम जो है यह पादी प्रोजिसेंतन के लिए है मतलब यह है कि जो लोग धान का खेती करते खेतियर क लेकिन कहा जाता है कि इससे कोई तालुक नहीं है, सस्दम से कोई तालुक नहीं है, पेत्रों कारीबे दिल से, जैसे पेश्टर कहा गया था। इसके लिए कोई सबसीदी नहीं देते हैं, जो कहते हैं कि सरकार सबसीदी देते हैं, जो कहते हैं कि सरकार सबसीदी देते हैं, जो कहते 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 है अचले कर पिरolds कि पर नट इस पराज भी कर दो में! जो में पराज कर से उनकर कर व Both the कर को से पराज करा पर कर करना कर तो कर नट इस होरी कर जाले क। कर दो जो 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 언제 कर दो हिकि पराज का दो है सक पराज कर 11 स calendar traumatic 15 वसी के लिसान कि भूले कर दोदिए और लिए 007-16 पीचले स्कूल वर रादिध 27 ऑ2 18 में अब लेका मेद 20 सारा आओ इपट रादा ये ले लेरीगजय का रप लेड़ले लेड़ लेड़ी कि लेड़ उसे 55,66% 5.690 लेड़ले लेड़ इपटोक लेड़ने लेका यो को 10-3मनिट, एक्स्त्रा समय मिला है only इंदे वाहना, 15-20When मिलता था तो इंदे लिए, ये 9 साल हे तूड सानीडाति अंदे 5-20मिला मिला इंदे वाहना. A.B.S. का फ्राओद साग जो है यह कई दिनों से ये चल रहा है कितने दिनों से चल रहा है इसमेशा का स सटनाkilा मां करते है कि ना सरीF EBS काहाणी हुआ है लेकिन पूरा देश सुरिनाम देश भर काहाणी हुआ है क्योंकि EBS एक साथ्स बिद्रैफ है, सरकार का एक बिद्रैफ है अफिसीर फायोसिटसी कहती है कि ये सब जान बूच कर दिरक्से लेएदन जो है ये सब जान बूच कर कुछ ऐसा कदम उठाए है कुछ ऐसा काम किये है कि ABS को हानी पहुचा है जो तै हुआ सा, इससे हट कर लोग कदम उठाए है, लोग खरीदारी किये हैं और इस खरीदारी से ABS कहानी हुआ है, लेकिन जहां पर खरीदारी किया गया है, यह पैसा खर्च हुआ है, उन लोगों को फाइदा हुआ है इससे. अबपी से कहाने है, जो फौधे लोग भ prompted किया है, सबदा लोग को खरीदे कांवारी क help किये है, जह उत मगे अन लोगों को उाएदारी कांवादा लोग ज हो उन 30.000 अफदेलिंग फ्राउद जो है पोलीस का यह सब खोच बीन कर रहा है कैसे लोगों के पास बेकानूनी तोर पर सुरिणाम देस के पस्पोर्ट और E-ID कार अभी हाली में यह E-ID कार जो इंत्रोधिसेर हुआ है यह आई है सुरिणाम देस में कैसे लोगों के पास यह सुरिणा इसको पॉलीस गिरफदार किये इनके पास एक खल्द पासपोर्ट और E-ID कार मौजूद था और यह आदमी यह यून हा यह तरीनी दाथ के तरफ जा रहा था सफर करने वाला था इन पर शक है पॉलीस को शक है कि यह गोल माल किये है मुम्किन हो सकता है कि यह नकली कागजा पेश किये है और इसके साथ इनके लिए एक सुरिनाम्स पासपोर्ट और E-ID कार्ड बनाया गया है है हैरानी के बाद सरकार के लिए यह है कि 25 तारीक जून 25 यूनिको यह आतमी सुरिनाम देस में आई है और कुछ ही दिनों के अंदर इनके पास एक सुरिनाम्स और E-ID कार्ड है इस मामले में आगे खोजबीन हो रहा है आब अपका परल्लमेंटारियर एद्वाद बेलफोर्ट यह कहते है कि इनको काफी चिंता है कि लोग इसमें काम्याप हुए है यह ID कार्ड का नकल बनाने के लिए नकली ID कार्ड बनाने के लिए यह हो सकता है सही त जैसे पेश्टर उन्होंने कहे चुके थे दिया नामें जब यह ID कार्ड वैत का बहंदलिंग चल रहा था इस बारे में लोग गुफदगू कर रहे थे वैसे सौधान रहने के लिए तो उन्होंने कपका कहे चुके थे जब बहंदलिंग हो रहा था और वो कहते है कि इनको क काफी चिंता है वो अपना ये चिंता जाहिर किये है और उमीद करते है कि यह मामला हो जाए यह सरूर अफसोस के बाद है कि इसमें लोग इतना जल्दबासी किये है यह ID कार्ड इंफूर करने के लिए जब कि फरकी सिंग अभी चंद महनों के बाद हो रहा है इतना नहीं पता है मानफ कनहाई मंगर को बीत होए मंगर को यह फोर से तर चुना गया है फरेन हें फन नोतारसन का नयाम बस्तूर में अभी कुछ और लोगों को बाठक लेना है लेकिन इसमें सिक्रेटारस है अनक शेन अलेन और पैनिंग मेंसर है मौरीन पीनास बस्तूर चाहत इसमें लोग चाहते हैं कहते हैं एक आखील रिनुफाद से आना चाहिए इसमें मरमत होना चाहिए कहते हैं मतलब यह है कि लोग चाहते हैं कि और अच्छे तरीका से और सौधानी से ये काम किया जाए ताकि जन्ता जिनको ये नोतारसन पर से भरोसा उड़ गया है इन जो नोतारस करते हैं इस पर काम करना बहुत जरूरी है। कनहाई कहते हैं कि नया बस्तूर को ये पता है कि ये काम लोगों को पूरी इमानदारी के साथ करना चाहिए इस पर इसलिए लोग काम करने वाली है ताकि इमज जो है नोतारस के काम का ये फिर से सुधारा जा सकता जो है नोतारस अमका ये इस वक्त पर्लमेंट में लोग इसके बारे में बात्चीत करने वाली है और इसमें कुछ बदलाव आने वाली है तो वो इस बात से बहुत खुश है इस से इस पर कंट्रोल जो है और बहुतर किया जाएगा नोतारस के काम पर और बहुतर कंट्रोल क्योंकि यह बेकनोनी काम किया है, इसलिए इसकोर्श किया गया है, तो कनहाई कहते है कि यह बहुत अफसूस के बाद है, वैसे शीतु सरीफ नहीं, लेकिन चार और मुकतमा है जो तुख्त कॉलेश के सामने रखा गया है, और इस पर तुख्त कॉलेश अपना फैसला सुनाए इसमें से एक मुकतमा कनहाई का खुद का भी है, वो कहते है कि यह प्रोसेस जो है, यह मुकतमा है, इसका वो इंतजार में है, इसका नतीजा क्या होगा, कनहाई एक साल पहले नोतारस बना है, इसका न्यूपती होगा है, पिछले दो हफ़ते में 71 अटक बुष शोफिर्स क अपस Leelidas का रहıylaे है, अल से इसका नतीजा का उania है, इसका वाखे बुदे बुदेंसका, इसका है, अटमेन का नती होगा है, छgangenती में तूल, इसका नती लिए है, और सम्तु झा मुकतमा क्या होगा है, उसका नतीजा का उतार्णा है, इसका बुद। जो है इन लोगों को डार भरना परा, बुत भरना परा है, बहुत ही लापरवाही लोग किये हैं, यातायाद में इस तरह से लोग ये बिजगारी हाक रहे थे, कि औरों के जान का खत्रा था और यातायाद में काफी खत्रा ये सब बन गए थे औरों के वास्ते, वैसे शोफिर इसमें जो फर्खोनिंग्स फोर बार्दन पर खोर नहीं किये हैं, इन लोगों का फर्खोनिंग ले लिया गया है, तेरा बुश शोफिर्स थे जो बिगर लेंबुश फर्खोनिंग के साथ गाड़ी चला रहे थे और एक बुश शोफिर के पास एक नकली शोफिर्स कार था, पलीस शोफिर्स जो बिश शोफिर्स हैं, इन लोगों से कहते हैं, कि ये सब जजा देते रहेंगे, क्योंकि कॉंट्रोल अब वक्त वक्त पर होगा, तो गलत काम आप करेंगे, तो आपको जजा होगा, तो इस पर ज़रूर आपको घौर करना चाहिए. फरेन हेंग फान मेडिसी इन शुरिनाम, ये सब सोमवार को अक्सी करने वाली थी, लेकिन ये अब टाल दिया गया है, तीन हफ़ते के वास्ते, और ये ऐसा हुआ है, आल फे पर बातचित करने के बाद, लोग प्रेसिदेंटेंसी बाउधर से बातचित किये हैं, और मांग था, ईलान हो चुका था, कि जो मांग था, फे-utan होगा फे-एम-ie का, कि स्टा्स Sहिकन हcieं Fonds का صा Это का मेडिस दिरेक्टर को पड़वी से हटाया जाए इस पर प्रेजिदेंट देशी बहुत इश्च गोर नहीं किये है यह मांग जो है फे-म-एस का प्रेजिदेंट पूरा नहीं किये है बाकी का जो मांग था फे-म-एस का और यह था अधमिनिस्टराटीफ और फिनशेल साख के बारे में इस पर प्रेजिदेंट खोर किये है कहे है कि इस पर जरूर वो खोर करने वाले है लेकिन कुछ समय वो चाहते है क्योंकि इसके बारे में मिनिस्टर फिनांसियन गिल्मोर हुफदराट के साथ इनको बात चीत करना है और गिल्मोर हुफदराट उन दिनों में य वे देश में था, ये देश में नहीं था. वेसे तीन हफ्ते के लिए ये अक्सिस जो ताल दिया किया है, इस तीन हफ्ते में प्रेसिदेंट को, मिनिस्टर फोल्क्सक्राशन्थेट एलियास को और स्टेफ को मौका मिलता है, जो तै हुआ है FMS के आलफे के बाद, एधवार 14 तारीक, मंगर 16 तारीक और बुद 17 तारीक जुलाई को, और जो मांग है FMS का, इस पर लोगों को मौका दिया जाता है घौर करने को, और ये मांग जो है इन लोगों का पूरा करने को. हम आपको बता चुके कि जो मेडिस दिरेक्टर है, स्टेफ का, इस पर प्रेसिदेंट इसी बाउतर्श ने कहा है कि वो घौर नहीं करने वाले है, ये मांग पूरा नहीं किये है, लेकिन बाकी का जो मांग है, फेयमेस का, अद्मिनिस्राटीफ और फिनाशेल साकर, इसमें से एक ये है कि जो पैसा इन लोगों को मिलता है और डेक्लाराटीस एक दफा में इन लोगों को दिया जाए, हिससे हिससे में नहीं, इस पर प्रेसिदेंट ने कहा है कि वो जरूर और मिनिस्टर हूफद्राट से बात करेंगे ये पोरा करने के लिए, बीत हुए बेफे को पंच घर में वेट मिनिमम लोगों के बारे में लोग बातचीत किये हैं और 28 28 अलखमेन स्टेमन वोट के साथ ये पास हुए है, इसके लिए 28 लोग अपना रजामंदी दिये है, इ अबब, NPS, फेहपे और पेल, फ्रक्सिस जो है, ये सब स्टेमिंग से पहले, वोट करने से पहले साल को छोड़ कर चले गए थे, मतलब ये है कि ये सब इस वेट के लिए वोट नहीं किये है, दू का परलमेंटारियर कारल ब्रेफल्ट ये इस वेट के लिए ये वोट किये है, ये साल में मौजूद था, बाकी के जो ओपोसिट्सी के पार्टी है, जो लोग साल छोड़ कर चले गए थे, ये सब सहमत नहीं है, मुनिमम लोन बदराख से, फेर तिन होंदट आख्टन तविन तख, एक हजार चार सो अठाइस, एस रखम से लोग सहमत नहीं है, काफी गर्मी इन दिनों में है, ये मौसम जो बदल रहा है, इसी सिलसले में गर्मी का मौसम जो आए है, मिनिस्टरी फ़न फॉलक्स खुसॉन्थैड जो है, जन्ता को सौधान कर रहे है, कि काफी गर्मी होने वाले हैं, ये जुलाय महना के बाकी दिन जो बाकी है, और आगस महना इस गर्मी का अजर इंसार के सहscega और खुसून धाइट पर होगा, हो सकता है, होगा, और इस पर जरूर लोगों को धियान देना है, क्योंकि इस से भी लोगों का धिहान हो सकता है, ये फॉलक्स घृसून थाइट ने बताए हैke फॉलक्स कसोंते, मिनिस्टेरी फॉलक्स कसोंते, कुछ टिप्स दिये हैं इस गर्मी के मौसम के लिए, ये कहा है कि वेर्ष बरिख जो है आप इसे सरूर फॉलो कीजिए, मौसम के बारे में जो कहा जाता है, इसके लिए आप अप टू डेट रहे, ये जानकारी आपको होना चाहिए, ज्यादा देर तक धूप में आपको बाहर नहीं रहना चाहिए, खासता और पर सुबह 11 और शाम 4 बजी के बीच, हर एक 2 घंटे पर आप पानी पीते रहे, चाहिए आपको प्यास नहीं लगा है, तो भी आप पानी पीते रहना, और ये भी कहा गया है, ज्यादा क काम, ज्यादा महनत बाहर, अगर तेस धूप रहेगा, तो आप मत कीजिए, तो इन टिप्स पर आप ज़रूर गोर कीजिए, एक आखरी खबर जो मापको बताना चाहते हैं, एक हैदलाइन खबर है, आज दाख बलाक सुरी नाम में, आज सनी चरकेदीन में, की मदद के तो ये बच्ची जो है, इस वक्त इने दाखिल की गई है, दियाकोनेसन सुकन होस में, और इनको जितना जल्द हो से के वीदेश जाना है, इलाज के वास दे, ऐसे तरफ पूरा पैसा इलाज के लिए भर रहा है, लेकिन इनके साथ चोटा बच्ची है, जो ये चोटे बच् के साथ ये पैसा भरने के लिए, तो जनता से गुजारिस किया जाता है, पैसा अगर आप कुछ दोनाट सी दे सकते हैं, तो इसके इस मदद का लोग मांग करते हैं, परिवार के तरफ से कॉंटक परशोन है, संगीता नाइपाल, इन्हे आपतार कर सकते हैं, अख सेफन सेफ सेहीं, ये ने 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 हपतार के लिए सेफर सेफ दい आप सेफिë, ये ने परिवा जनाप कर दो लिए लिए, तो इसता हैं, तो आप सेफसेंव Fa prevention pra पर घë HK-Rinkbank & bankrekening nummer je 206639437 1י2ab4 HK-Rinkbank as rekening nummer 206639437 Ouër DSB bankenpaas, rek change nummer 6269052 अगर आप मारा का मदद कर सकते हैं तो प्लीस आप मदद कीजिए कुछ पैसे के जरूरत है इनके मावाप के सफर के लिए भरने के लिए इनके बच्चे के साथ बाहर देश जाने को इलाज के वास दे यहां से इस परिवार को भी हम सब बहुत से हिम्मत और टाकत देते हैं और उमीद करते हैं कि इसमें लोग काम्याबते और तंदरूस्ती के लिए हम सब दुआ और प्राधना करते हैं चोटे बच्ची के वास से यह आखरी खबर आद साथ देमें, शुक्रिया, नवस्कार और खुदाफ़ीस